हेलो गाइज आज के इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ कि फोन पे एकाउंट के रिवार्ड्स को आप कैसे यूज कर सकते हैं उसका फायदा कैसे उठा सकते हैं आपको पता होना चाहिए जब आप फोन पे के थूरू से किसी को मने ट्रास्पर करते हैं किसी को पैसा बेजते हैं चाहे वो गूगल पे में हो या फोन पे में हो या पेटियम में हो या बैंक एकाउंट में हो तो उसके बदले आपको फोन पे कमपनी एक रिवर्स देता है तो उस रिवर्स को आप यूज करके कैसे आप उसका फायदा उठा सकते हैं यही चीज में आपको बता उससे पहले आप से छोटी से रिक्वेश्ट है कि हमारी चैनल में नहीं होते नीचे एक लाल बटन है उसको दबा करके हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और घंटी को दबा करके आल पे सिलेक कर देना ताकि इसी रिलेटेड वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच अब मैं आ गया हो मोबाइल के स्क्रीन में अपने फोन पे एकाउंट की रिवर्ड्स को यूज करने के लिए और उससे फायदा उठाने के लिए सबसे पहले आपको फोन पर अप्लिकेसंस को ओपिन करना होगा जैसे ही फोन पर अप्लिकेसंस ओपिन कीजिएगा तो आपको फोन पर अप्लिकेसंस में एक रिवर्ड्स को ओफिन के लिए मिल जाएगा जो मैं आपको रेड कलर से दिखा रहा हूँ और अब मेरा फोन पर अप्लिकेसंस में देख सकते हैं तो आपको रिवर्ड्स को यूज करने के लिए और उससे फायदा उठाने के लिए आपको क्य प्रफ सही या बहुत सारे यहां पे company हैं जो आपको reverse तो पर यहां पे आपको discount देता है तो इस reverse को कैसे यूज़ कर सकते हैं आपके भी phone पे applications में जो आप transactions किये होंगे उसके बादले में phone प application वाले phone पे company वाले आपको बहुत सारे reverse दिये होंगे तो उस reverse को use करने के लिए पसंद होगा उसको use करने के लिए आपको क्या करना होगा जैसे मुझे यहाँ पे एक जंडो बाम मंगवाना है तो उसके उपर आपको क्लिक करना होगा जैसे क्लिक कीजिए तो आपके सामने इस तरह का interface open होके आ जागा आपको हड़ बाड़ी में और जल्दी में नीचे साइड जो ओफसन से बै नो इसके उपर किलिक करके इस प्रोडेक्ट को ओडर नहीं कर देना है जिससे आपको डिसकॉंड नहीं मिलेगा और आप सही से फोन पे एकाउंट का रिवर्ड को यूज नहीं कर पाएंगे और बाद में कैमेंट करके मुझे बोल तो उसके ऊपर आपको किलिक करना है जैसे किलिक कीजएगा तो जो कोड होगला यहां पर शो होगएगा तो इसके बाद इस वह product का details यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद जब आप एक copy कर लीजेगा तो आपको क्या करना होगा by no के option पर click करना होगा जैसे click कीजेगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface open होके आ जाएगा आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस product की price है 709 रुपिया अब ओ जो मैं code copy किया था उसको डाल करके मैं आपको दिखाता हूँ कि मुझे कितना discount मिलता है आपको यहाँ एक options देखने के मिल जाएगा जो मैं आपको red color से दिखा रहा हूँ added to card इसके ओपर click करना होगा जैसे click कीजेगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface open होके आ जाएगा आप इस product के price को देख लीजिया और याद रखे 709 रुपिया है और सही से मैं reverse को use करके इसमें कितना मुझे discount मिलेगा उन मैं आपको दिखा देता हूँ discount और सही से use करने के लिए आपको क्या करना होगा check out को options यहाँ देखने के मिल जाएगा इसके उपर आपको click करना होगा जैसे click कीजेगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface open होके आ जाएगा आप यहाँ पे देख सकते हैं इस product के कीमत price है 749 रुपिया और उससे पहले जो code copy किये थे आपको क्या करना होगा यहाँ पे एक options है discount code इसके उपर आपको उस code को paste कर देना है तो paste करने के लिए इसके उपर दबा के रखेगा उसके बद paste का options आएगा उसके लिए उसके बाद उसके सामने एक तीर के निसांद आपको देखने के लिए मिल जाएगा तो उसके उपर आपको क्लिक करना होगा जैसे क्लिक कीजएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह के से process होगा और यहाँ पे जितना भी discount होगा यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं टोटल प्राइज टोटल कीमत इस प्रोडेक्ट का 499 यानि 749 से घट करके 499 हो गया यानि उस कोड को मैंने यूज किया इसलिए तो इस तरीके से आप सही से फोन पे रिवर्स के यूज कर सकते हैं और उसे डिस्कॉंड अच्छा खासा मिल सकता है इससे आप सही से यूज कर सकते हैं आई होप कि ए वीडियो आपको समझ में आगई होगी कि फोन पे रिवर्स को आपको सही से कैसे यूज करना है कैसे डिस्कॉंड लेना है इसमें आपको Amazon फिलिप कार्ड में जैसे बड़ी-बड़े कंपनिय आपको डिस्कॉंड देता है यूज करने के लिए देता है तो आप इसी तरीके से फोन पे रिवर्स को यूज कर सकते हैं और डिस्कॉंड ले सकते हैं वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना और हमारी चैनल में नहीं हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना आप से रिक्व सकते हैं यूज कर सकते हैं यूज कर सकते हैं और हमारी चैनल को भी में जहीं हो।